जेह माता दे राशी फर पंचांग में आपका स्वागत है 13 सितंबर 2020 मकर दैनिक राशी फर में सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में मकर राशी वालो 13 सितंबर बुद्वार का दिन है भादर प्रद कृष्ण पक्षिकी चतुर दर्शी तिथी रहेगा मका नक्षतर का प्रभाव पूरे दिन रहेगा सिध नाम का योग बन रहा है चंद्रमा सूर्य के साथ है सिंग राशी में कोचर कर रहे है मकर राशी वालो अभीजीत मुरत 13 सितंबर को नहीं है विजे मुरत दो पहर दो बच कर किस मिट से लेकर तीन बच कर ग्यारा मिट तक रहेगा और राहुकाल दो पहर बारा बच कर सत्रा मिट से लेकर पौने दो बज़े तक रहेगा राहुकाल के समय कोई भी नया शुपकारिया ना करें रिगना सकती है तो चलिए बात करते हैं आपके राशी फर के बारे में मगर राशी वालो दिन आपका मध्यम फलदाई रहेगा आपके प्राकरम में वर्धी होगी अपनी योगता की बदॉलत हर कारे को करने में सफल रहेंगे आप अपने दिन्चरिया में किसी प्रकार का कोई भी हेर फेर ना करें किसी भी कार को करने में आलस ना करें इसके कारण ना आपका कोई बंता हुआ काम बिगर सकता है आर्थिक हानी भी हो सकते है कारी शेतर की बात करें तो वर्क लोड आपका बढ़ सकता है कुई तरिक दिम्मेदारी आप पर सौकी जा सकती है नौकरी में कारिशितर में परिवर्टन हो सकते है आज नकरात मक्ता जादा रेखने को मिलेगा मकर राज्शी वालो कारिक किसे जम्मन्दित यातरा कर सकते हैं इसमें साथधानी रखें आज किसी पुरानी मित्र से कारोबार का प्रस्ताव आपको मिल सकता है मकर राज्शिवालो रहन सहन अव्यवस्थित रह सकता है मन तोड़ा सा शांत होगा स्वभाव में भी जिद्धेपन देखने को मिल सकता है जो लोग राजनिती के चेतर से जुड़े हुए हैं उनको लाब की योग बन रहे हैं रिष्टों की बात करें तो आज परिवाल में सुक समर्धी बढ़ेगी सुक शांती बने रहेगी संबंदों में मधूरता रहेगी लेकिन परिवाल की समस्य आपको परिशान कर सकते हैं तो ऐसे में किसी से बहस ना करें जीवन साथी की बातों में करवाहट आ सकती है तो आप लोगों की भावनाव को समझने का प्रयास करें विवाद से दूर हैं लव लाइफ की बात करें तो ज्यादा emotion से बचे प्रे में कूड ना करें तो बहते रहेगा आज चातरों की बात करें तो गलत संगत में आप पढ़ सकते हैं तो संतान पर थोड़ा सा नज़र रखें जो लोग कला चेतर के या संगीत के चेतर से जुड़े हुए हैं बड़ा सम्मान आपको मिल सकता है आज किसी भी दूसरे पर विश्वास ना करें आप किसी के बातों में आप आ सकते हैं तो थोड़ा साथधान रहें जो स्टूड़न से पढ़ाई करें तो चिंता मुक्त आप रहेंगे आज के दिन धन में ब्रदी हो सकती हैं जिससे आर्तिक स्थिति आपकी मजबूत रहें लेकिन अनियोजित खर्च भी बढ़ेंगे पैसों के लिए दिन करते समय बहुत ही ज़ादा साथधान रहें धन मुक्सान के योग बन रहें तो धन को लेकर साथधानी से फैसले लें स्वास्त की बाते तो आज जीवन साती के स्वास्त पर थोड़ा से ध्यान दे और स्री स कुट का पाट करना आपके लिए बहुत ही शुब रहेगा सुमंगल प्रदान करेगा भाग्यांक एक है आपके लिए भागशाली रंग के सरिया है आज के लिए बस इतना ही वीडियो में कमेंट करें वीडियो को लाइक शेयर चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें अगले राशी फल में मिलेंगे आपका दिन शुम्हो जै श्री राम जै